हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी YouTube channel Rohit Goswami law classes में। और आज मैं आपको कराने वाला हूँ LLB सेकेंड ईयर, सेम है हमारा फोर्थ, एक्ट है हमारा एनवायरमेंटल लॉ, कोड है 4003 और क्वेश्चन नंबर है हमारा थ्री। अब से पहले मैं आपके थ्री क्वेश्चंस करा चुका हूँ। बेसिक था एक क्वेश्चन और दो क्वेश्चन आपके वैसे थे जो नंबर वाइज थे क्रम से। तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर उन्हें देख सकते हो। प्लेलिस्ट आपको एक्ट का नाम मिलेगा एनवायरमेंटल लॉ, आपको सेम मिलेगा फोर्थ, और वहाँ पे आपका कोड लिखा मिलेगा। ठीक है, अगर आपका सेम और कोड मैच नहीं करता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने एक्ट के हिसाब से तैयारी कीजिएगा। आज का जो क्वेश्चन है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसके जो आने की संभावना है 80% तक रहती है। ठीक है, अगर किसी स्टूडेंट को हमारे पीडीएफ नोट्स चाहिए तो वो हमारे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके हमसे पीडीएफ नोट्स परचेज कर सकता है। आपको फोर्थ सेमेस्टर के ऑल पीडीएफ नोट्स मिल जाएँगे। आज का क्वेश्चन है उसे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा थ्री। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत केंद्रीय सरकार की पर्यावरण के संरक्षण एवं सुधार के लिए उपाय करने की सामान्य शक्तियाँ क्या हैं। जो हमारा एक्ट है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, उसके द्वारा जो केंद्र सरकार की जो शक्तियाँ हैं उसके आधार पर पर्यावरण के लिए कौन-कौन से कार्य कर सकता है, कौन-कौन से सुधार कर सकता है, उस चीज को हम देखेंगे। केंद्रीय सरकार की सामान्य शक्तियाँ, पहले थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ। जो हमारा लॉ है, संविधान जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का अनुच्छेद 21 यानी 21 हमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार देता है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता स्वतंत्रता का अधिकार हमें देता है। ठीक है भाई, जब हमारा पर्यावरण प्रदूषण ज्यादा बढ़ जाएगा, पर्यावरण खराब हो जाएगा, तो हमारे प्राण और दैहिक स्वतंत्रता हमें कहाँ से मिल जाएगी। ठीक है, तो इसलिए हमारा अधिकार जो है अनुच्छेद 21 के द्वारा हमें कहता है, हमें देता है कि आप पर्यावरण के लिए लड़ सकते हो, कानूनी प्रक्रिया कर सकते हो। ठीक है, आगे चलते हैं। लड़ने का मतलब ये नहीं है कि आप लाठी डंडे चला सकते हो, मतलब मारपीट नहीं, अपने अधिकार के, अपने हक के लिए अपनी बात रख सकते हो। ठीक है, आगे चलते हैं।
केंद्रीय सरकार की सामान्य शक्तियाँ, पर्यावरण का संरक्षण सरकार का प्रथम दायित्व है। भाई सरकार का सबसे पहला दायित्व क्या है? वो पर्यावरण को सुंदर बनाए, स्वच्छ बनाए। मूल अधिकार वे राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में पर्यावरण की सुरक्षा और सुधार शामिल है। किसमें? मूल अधिकारों में और नीति निर्देशक तत्वों में भी। सबसे पहले बोला है सरकार का प्रमुख कर्तव्य है पर्यावरण को सुरक्षित रखें। दूसरा है मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में भी कहा गया है कि पर्यावरण को बनाए रखें, ठीक है। इसलिए सरकार से इस दिशा में उचित उपाय करने तथा कदम उठाने की अपेक्षा की जाती है। यही कारण है कि केंद्रीय सरकार को इस अधिनियम के अंतर्गत अपने दायित्वों को पूरा करने के लिए धारा तीन से छह तक निम्नलिखित सामान्य शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। तो यहाँ पे क्या है? हमारे मूल अधिकार और हमारे नीति निर्देशक तत्व। तत्व हमें पर्यावरण के लिए अधिकार देते हैं, ठीक है। और इसी के आधार पर केंद्रीय सरकार इनके सक, अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए पर्यावरण को सुंदर और स्वच्छ बनाने के लिए नियम बनाती है, उपाय करती है, ठीक है, और समिति गठित करती है और समिति में आ, समिति अध्यक्ष बनाती है और इनमें विभिन्न विभिन्न पदों पर व्यक्तियों को नियुक्त करती है, ठीक है। और ये अधिकार केंद्रीय सरकार को कहां कहां से कहां तक दिए गए हैं? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की धारा तीन से छह तक दिए गए हैं, ठीक है। अब देखते हैं आगे। पर्यावरण संरक्षण में सुधार के लिए उपाय करने की केंद्रीय सरकार की शक्तियाँ। केंद्रीय सरकार क्या-क्या उपाय कर सकती है, अब हम डीपली देखेंगे, संक्षेप में देखेंगे, ठीक है। नंबर वन, पर्यावरण प्रदूषण के निवारण, नियंत्रण, निवारण होता है उपाय करना, ठीक है। नियंत्रण तथा कम करने के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम की योजना बनाना तथा उसे लागू करना। जो केंद्रीय सरकार है क्या करेगी, अगर कहीं पर प्रदूषण हो रहा है तो उसके निवारण में बात करेगी, उसके निवारण के लिए बात करेगी, उसे रोकने के लिए बात करेगी तथा कम करने के लिए बात करेगी। आगे चलते हैं। दूसरा, पर्यावरण गुणवत्ता के विभिन्न दृष्टिकोणों से मानक निर्धारित करना। मानकों के द्वारा, जाँच के द्वारा यह देखेगी कि प्रदूषण क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है और कितनी मात्रा में हो रहा है, ठीक है, उन सबका मानक तैयार करेगी। नंबर तीन, पर्यावरणीय प्रदूषण करने वाली दुर्घटनाओं को रोकने हेतु उपचार करना। जहाँ से पर्यावरण प्रदूषण अधिक मात्रा में बढ़ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा दुर्घटनाएँ हो रही हैं प्रदूषण के कारण, उनके ऊपर उपचार बन करेगी, नियम बनाएगी, ठीक है। नंबर चार, पर्यावरणीय प्रदूषण से जड़ी समस्याओं के संबंध में अनुसंधान में शोध करना। अगर कोई प्रदूषण ऐसा है जो प्राकृतिक रूप से हो रहा है या जिसका बहुत लंबे समय से चला आ रहा है प्रदूषण, उनका अच्छे से शोध करेगी, अनुसंधान भेजेगी और उनका निवारण करने की पूरी कोशिश करेगी। आगे देखते हैं। फाइव नंबर, पर्यावरण प्रदूषण के निवारण, नियंत्रण तथा उपशमन यानी रोकथाम से संबंधित नियम, पुस्तिकाएँ, संहिताएँ तथा मार्गदर्शिकाएँ तैयार करना। मतलब एक रूप से सभी लोगों को जागरूक करेगी पर्यावरण के लिए कि हमें पर्यावरण को स्वच्छ और सुंदर कैसे बना सकते हैं, हमें क्या-क्या उपाय करने चाहिए, हमें क्या कार्य नहीं करने चाहिए ऐसे जिससे पर्यावरण प्रदूषित हो। उसके लिए क्या है, नियम बनाएँगे, पुस्तिकाएँ लिखेंगे, संहिताएँ बनाएँगे, मार्गदर्शिकाएँ बनाएँगे, बच्चों को कार्टूनों के ज़रिए से समझाएँगे, बड़े हैं तो लेखबद्ध करके लिख लिख कर श्लोकों द्वारा, मतलब जैसा भी प्रयास हो सके, जिस भी तरीके से लोगों के पास, व्यक्तियों के पास, लोक समुदाय के पास जो मैसेज पहुँचाया जा सके पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए, वो सभी कार्य केंद्र सरकार करेगी। आगे चलते हैं। इसमें एक केस है, जैसा कि मैं प्रत्येक वीडियो में आपको बताता हूं, केस हमें याद करने होते हैं जिससे हमारे नंबर अच्छे आते हैं। इसमें एक केस है एस सी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 1992 का ये केस है। इसमें कहा गया कि संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 51 के अंतर्गत नागरिकों का भी यह कर्तव्य है कि वे पर्यावरण के संरक्षण संरक्षण और सुधार को प्राथमिकता दे। देखो यहाँ पे एक केस है एस सी मेहता और यूनियन ऑफ इंडिया, इसमें क्या कहा गया था कि संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत नागरिकों का भी कर्तव्य है कि वो पर्यावरण की तरफ ज्यादा ध्यान दें। यहाँ पे बोला है, देखो केंद्रीय सरकार तो कार्य करेगी करेगी, केंद्रीय सरकार का तो कार्य है पर्यावरण को देखना, ठीक है, उसके लिए नियम बनाना, उसकी रोकथाम करना। लेकिन नागरिक जो होते हैं उनका भी कर्तव्य है कि वो अपने पर्यावरण की सुरक्षा सुधार और संरक्षण करें, ठीक है, अपने पर्यावरण की। आगे चलते हैं। वे ऐसे किसी व्यापार या व्यवसाय का एक मूल अधिकार के रूप में दावा नहीं कर सकते जिससे पर्यावरण का प्रदूषित होना संभाव्य हो। यानी कि यहाँ पे बोला है जो आम नागरिक हैं या जो भारत की जनता है, उनको यह अधिकार तो है कि वे प्राण एवं देह स्वतंत्रता से रह सकते हैं, लेकिन उनका एक अधिकार और है, कर्तव्य ये भी है कि जिनसे ये पता चले कि यहाँ इन व्यवसाय या व्यापार से प्रदूषण हो सकता है तो उन पर रोकथाम करेगी। प्रदूषण हो सकता है तो उन पर क्या करे? रोकथाम करे। ये किसका काम है? भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, ठीक है। सरकार ऐसे व्यापार या व्यवसाय पर प्रतिबंध लगा सकती है। और दूसरी बात, पहले तो नागरिकों को देखना है कि ऐसे व्यवसाय और व्यापार जिससे पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है उसको रोकथाम करके चलें, ठीक है। अगर ऐसा नहीं करते हैं, ये नागरिक का कर्तव्य है, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो जो केंद्रीय सरकार है इन पर रोक लगा सकती है, ठीक है। आगे चलते हैं। पॉइंट नंबर दूसरा है हमारा, अधिकारियों की नियुक्ति और उनकी शक्तियाँ तथा कार्य। धारा चार के अनुसार केंद्रीय सरकार का अधिनियम के उपबंधों उपबंधों का मतलब होता है संबंध और संयोग, उपबंधों को प्रभावशाली ढंग से लागू करने हेतु अधिकारियों को नियुक्त करने की शक्ति प्रदान करती है। देखो अब एक बात बताओ, केंद्रीय सरकार जो है, पहले है गई, हो गई केंद्रीय सरकार, ठीक है भाई, ये कोई संस्था बनाएगी, उस संस्था में सदस्य ही तो काम करेंगे। एक तो होगा अधिकारी, उनका भी जो मेन अधिकारी होता है, और इसमें अन्य सदस्य होंगे, ठीक है, तभी तो ये कार्य करेंगे आगे। तो उनकी क्या बोली है, नियुक्ति करना और उनकी शक्तियाँ और कार्य, ये उन सबको दिए जाएँगे। आगे चलते हैं। नंबर तीन, निर्देश देने की शक्तियाँ धारा पाँच के अनुसार। किसी अन्य विधि में किसी बात के होते हुए भी इस अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए, चाहे आपका कोई सा भी अधिकार सही, चाहे आपको आपका कानून सही, कोई भी कानून सही, कोई भी आपका अधिकार सही, जो आपको पर्याप्त है, लेकिन कानून और जो अधिकार आपको पर्याप्त है उसके बावजूद अगर कोई प्रदूषण हो रहा है तो ये पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के तहत इनको रोक दिया जाएगा। ठीक है भाई, कुछ ऐसे अधिकार होते हैं जिससे प्रदूषण हो रहा होता है तो उन अधिकारों को भी रोक सकता है। ठीक है, अधिकार बेशक हैं, चाहे वो किसी भी विधि के द्वारा हो। तो यहाँ पे यही बात बोली गई है, किसी अन्य विधि में किसी बात के होते हुए भी इस अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए इस अधिनियम के अधीन अपनी शक्तियों के प्रयोग तथा कार्यों के पालन में केंद्रीय सरकार किसी भी व्यक्ति, प्राधिकारी प्राधिकारी या अधिकारी को लिखित में निर्देश जारी कर सकेगी। दूसरी बात, किसी भी संस्था से जुड़ा है, ठीक है, केंद्रीय सरकार चाहे केंद्रीय सरकार की शक्तियाँ हैं, कोई भी व्यक्ति, कोई प्राधिकारी हो या अधिकारी हो या किसी संस्था से हो या आम नागरिक हो, सभी को एक नोटिस दे सकती है, ये आदेश दे सकती है, निर्देश दे सकती है, जो लिखित हो सकता है या अलिखित भी हो सकता है, कि लिखित निर्देश जारी कर सकेगी और ऐसे व्यक्ति, अधिकारी या प्राधिकारी ऐसे निर्देशों का पालन करने के लिए बाध्य होंगे। इसका मतलब क्या है, जो केंद्रीय सरकार है, ये जो केंद्रीय सरकार है, सबसे पहले तो अगर किसी मानव को या मनुष्य जो है समुदाय को कानून और अधिकार तो है, अगर किसी विधि के द्वारा जो उनको मानव को पर्याप्त है, अगर उल्लंघन हो रहा है प्रदूषण का, चाहे वो अधिकारी हो, प्राधिकारी हो या कोई अन्य व्यक्ति हो, इन सबको नोटिस दे सकती है, आदेश दे सकती है, उन पर रोक लगवा सकती है कि भाई इस प्रकार का कार्य ना करो। और दूसरी बात, इनके ही द्वारा उन पर रोकथाम करवाएगी। भाई कार्य कौन करेगा? अधिकारी, प्राधिकारी या इससे संबंधित सदस्य करेंगे। और इनके द्वारा भी अगर कोई गलत कार्य किया जा रहा है तो इन पर भी रोकथाम लगाई जाएगी। दोनों ही बात है, इनके ही द्वारा कार्य कराएगी, अगर ये भी गलत कार्य कर रहे हैं तो इनको भी रोकथाम कराएगी। आगे चलते हैं। स्पष्टीकरण, संदेहों को दूर करने के लिए यह घोषणा की जाती है कि इस धारा के अधीन निर्देश जारी करने की शक्तियों के अंतर्गत निम्नलिखित के बारे में निर्देश जारी करने की भी शक्ति होगी। मतलब ये शक्तियाँ तो हैं ही हैं, इसके अतिरिक्त और भी जो शक्तियाँ हैं उनको भी हम बताते हैं आगे। चलो देखते हैं। क्या किसी भी उद्योग, संचालन या प्रक्रिया को बंद करने, निषेधित तथा विनियमित, इसके द्वारा अधिकारी, प्राधिकारी या जो इससे संबंधित केंद्र सरकार से संबंधित सदस्य हैं वो ये जाँच पड़ताल करेंगे कि कौन सा कानून, सॉरी, कौन सा व्यवसाय ऐसा है या व्यापार ऐसा है जिससे वातावरण दूषित हो रहा है, तो उसको क्या करेंगी, बंद करने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएँगी या उसे नोटिस देंगी कि आप कुछ समय में ही इसको रोकथाम करो, ठीक है? आगे चलते हैं। विद्युत, जल या अन्य किसी सेवा के, सेवा को बंद करने या विनियमित करने, प्रदाय, भेंट या उपहार, ठीक है? यहाँ पर क्या बोला गया है? विद्युत, जल या अन्य किसी सेवा के उपहार को बंद करने या विनियमित करने का अधिकार भी केंद्र सरकार किसे देती है? अधिकारी, प्राधिकारी और उनके सदस्यों को। भाई चाहे वो विद्युत से संबंधित हो, जल से हो या अन्य किसी सेवा से संबंधित हो, उनको रोकने का अधिकार देती है। दूसरा केस है ईश्वर सिंह बनाम स्टेट ऑफ़ हरियाणा 1996 का ये केस है। इसमें कहा गया कि ऐसे निर्देशों के निदेशों के अधीन पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए सरकार पत्थर तोड़ने वाली इकाइयों को आबादी से दूर स्थापित करने का आदेश प्रदान कर सकती है। देखो यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है अगर कोई ऐसा व्यवसाय है, व्यापार है या कार्य है जो जनता के आसपास हो रहा है और जनता को उससे हानि हो रही है, चाहे वो विद्युत हो, जल हो या अन्य किसी सेवा से संबंधित क्यों ना सही, और उससे लग रहा है कि पर्यावरण दूषित तो हो ही रहा है और आसपास का जो पर्यावरण है जिसमें निवासी लोग जो हैं वो परेशान हो रहे हैं, तो उनको ऐसे व्यवसाय को नागरिकों से दूर कर दिया जाएगा, ठीक है, तो उसे एकांत स्थान पर लगाने की परमिशन दी जाएगी, ठीक है। आगे चलते हैं। फोर्थ नंबर का पॉइंट है पर्यावरण प्रदूषण को विनियमित करने के लिए नियम बनाने की शक्ति। धारा छह के अनुसार केंद्रीय सरकार को पर्यावरणीय प्रदूषण रोकने के लिए नियम बनाने की शक्ति दी गई है। किसको शक्ति दी गई है भाई? शुरू से हम क्या पढ़ते आ रहे हैं पूरे क्वेश्चन में कि जो पर्यावरण प्रदूषण को रोकने की जो शक्ति है किसके पास है? केंद्रीय सरकार के पास है। वही इसके ऊपर निवारण, नियंत्रण या कम या ज्यादा करने की प्रक्रिया केंद्रीय सरकार ही कर सकती है। तो उसकी शक्तियों को पढ़ते हैं, कैसे कर सकती है केंद्र सरकार। नंबर वन, केंद्रीय सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा धारा तीन में वर्णित विषयों के बारे में नियम बना सकेगी। केंद्रीय सरकार के पास क्या है? शासकीय राजपत्र।
इसमें नियम बनाकर वो सभी को दर्शाएगी और उसके आधार पर ही पर्यावरण प्रदूषण को कंट्रोल किया जाएगा और वो सभी को मानना पड़ेगा। आगे चलते हैं। ऐसे नियम विशेष रूप से निम्नलिखित विषयों के बारे में हो सकेंगे। किसके बारे में हो सकेंगे? नंबर वन, क्या विभिन्न क्षेत्रों और उद्देश्यों के लिए वायु, जल या मिट्टी के मानक निर्धारित करना। भाई, केंद्रीय सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा नियम बनाकर आदेश दे सकती है कि कैसे? कि वायु, जल और मिट्टी के अवशेष लेके आओ, उनकी जाँच करो, लैब में लेके जाओ और ये देखो कि प्रदूषण कितनी मात्रा में बढ़ा हुआ है। ठीक है, उसके मानक निर्धारित करो। उसके बाद खैर, ऐसी दुर्घटनाएँ जिनसे पर्यावरण प्रदूषण होना संभाव्य हो, रोकथाम के लिए प्रक्रिया तथा रक्षा के उपाय। तो दूसरा क्या बोला है भाई, पहले तो इनकी जाँच पड़ताल करो, ठीक है, कितनी मात्रा में प्रदूषण है। दूसरा, ऐसे व्यवसाय, व्यापार, कार्य, ठीक है, या कोई उद्योग है, उनकी जाँच पड़ताल करो जहाँ से प्रदूषण की मात्रा ज़्यादा उत्पन्न हो रही है। दूसरा, ये भी देखो, ये व्यवसाय, व्यापार, कार्य या उद्योग, ये आम जनता के आसपास तो नहीं है, आम जनता या निवास स्थान के आसपास तो नहीं है। अगर ये निवास स्थान के आसपास हैं, आम जनता के आसपास हैं, तो इनको वहाँ से दूर हटाया जाए और उन पर रोकथाम की जाए। दूसरी बात, अब सपोज़ करो एक एग्जाम्पल के लिए कार्य, कोई नदी है, ये यहाँ से बह रही है, ठीक है। अब ये नदी में जो है गंदा पानी हम सीवरों का डाल रहे हैं, कंपनियों का गंदा पानी, रासायनिक पानी, ये सब इसमें जा रहा है, तो इसकी जाँच पड़ताल की जाए और इन सब पे रोक लगाई जाए, ये केंद्र सरकार आदेश दे सकती है। दूसरा, ये एक नदी जा रही है, इस नदी का कटाव हो गया है यहाँ से, और ये कटाव जो है आम जनता के घरों में चला गया, शहर में या गाँव में अंदर घुस गया, और इससे क्या हुआ, प्रदूषण बनेगा। भाई जब ये नदी का पानी शहर में घुसेगा, पानी एकत्रित होगा, मच्छर बनेंगे, मक्खी बनेंगी और कीटाणु बनेंगे और बीमारी उत्पन्न होगी और ये प्रदूषण का कारण बनेंगे। तो केंद्रीय सरकार क्या कहती है, इन सब चीजों पे रोकथाम लगाई जाए और इनकी जाँच पड़ताल होती रहनी चाहिए, ठीक है।
सही है? एग्ज़ाम्पल तो बहुत सारे हैं, काफ़ी हैं, आगे भी देते रहेंगे, समझाते रहेंगे, लेकिन आपको समझाने के लिए था, ठीक है? ऐसी दुर्घटनाएँ, भाई ये तो दुर्घटना तो ये पानी जिस नदी से जाना था उसका एक कहीं से कटाव हो गया और वो शहर या गाँव में अंदर घुस गया, ठीक है? तो वहाँ से बीमारी उत्पन्न हो जाएँगी। तो ऐसी दुर्घटनाएँ जिनसे पर्यावरण प्रदूषण होना संभाव्य हो, रोकथाम के लिए प्रक्रिया तथा रक्षा के उपाय तथा दुर्घटनाओं के निवारण के लिए उपाय सुनिश्चित करना इत्यादि। आगे चलते हैं। इसमें एक केस और है भाई, इस क्वेश्चन में मैंने तीन केसों को ऐड किया है। केस नंबर थ्री, बी लक्ष्मीपति बनाम स्टेट ऑफ़ कर्नाटक 1992 का केस है। इसमें कर्नाटक उच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि स्वच्छ पर्यावरण मानव जीवन के लिए आवश्यक है। किसने बोला था? कर्नाटक के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश ने कि जो स्वच्छ पर्यावरण है मानव का अधिकार है। यह संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत, देखो सबसे पहले ही मैंने आपको बताया था, यह संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत उसका प्राण तथा दैहिक स्वतंत्रता का मूल अधिकार है। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति का अधिकार है कि वह स्वस्थ वातावरण और शुद्ध वातावरण में रहे। उसके लिए वो केंद्र सरकार से अपील भी कर सकता है और उसके लिए स्वयं भी कार्य कर सकता है। इसलिए सरकार को इस दशा में आवश्यक उपाय करने चाहिए। इसके लिए आवासीय बस्तियों में स्थापित औद्योगिक इकाइयों पर रोक भी लगानी पड़े तो ऐसा किया जाना सही होगा। जैसा कि अभी मैंने बताया था, अगर कोई व्यवसाय, व्यापार, उद्योग ऐसा है जो आम जनता या निवास, जहाँ पे आम जनता का घर है या निवास है, उन्हीं निवासों के बीच में फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं, उद्योग धंधे हैं, जिससे प्रदूषण उत्पन्न होता है और ये आम जनता को परेशान करता है। तो सरकार का कर्तव्य है, केंद्र सरकार का, ऐसे उद्योगों को वहाँ से बंद करके ऐसे स्थान पर लेके जाएँ जहाँ पर आबादी नहीं है, ठीक है, शहर से, कस्बों से, गाँवों से बाहर लेकर जाएँ, ठीक है। तो ये था केंद्रीय सरकार के कार्य, उपाय और प्रत्येक भारतीय मानव यानी मनुष्य के अधिकार, ठीक है, आर्टिकल 21 के द्वारा। उम्मीद करता हूँ यह क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की है। अगर कोई त्रुटि होती है तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं और उन चीजों को सुधारने की कोशिश करूँगा। आपने वीडियो को अंत तक देखा है, मुझे अच्छे से सुना है, उसके लिए धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।